Hello guys, welcome back to my channel. इसमें बात करेंगे हम NIFTY 50 PREDICTION FOR TOMORROW, यानी कि कल हमारा मार्केट कैसा रह सकता है, कहां पर ओपन हो सकता है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, कहां पर आपको ट्रेड करनी है, सबके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन उसके लिए भैया आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। Then उसके बाद हम बात करेंगे भैया टेलीग्राम पर जो ट्रेड्स दिए थे आज के वो क्या थे, क्या पैसा बना उसमें, क्या नहीं बना, उसके बारे में बात करेंगे। हमारे मेंबर्स ने आज कितना पैसा बनाया उसके बारे में बात करेंगे। और मार्केट ओवरऑल क्या चल रहा है भैया, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है आज का market only only 80 to 90 points में पूरा मार्केट सिमट गया। सबसे बड़ी दिक्कत 80 से 90 पॉइंट आज के दिन में जिसने ओवर ट्रेडिंग की होगी ना, मैं आप लोग को बोलूँगा भाई आप लोग छोड़ दो करना, ब्रेक ले लो, तभी आपका पैसा बनेगा। Because अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है कि मार्केट आज आपके लायक नहीं है या फिर आज ज़्यादा ट्रेड नहीं लेनी है, वो चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए, तब जाके आपका पैसा बनेगा। तो अब जल्दी से बात कर लेते हैं सबसे पहले अपने टेलीग्राम के बारे में, then उसके बाद हम बात करेंगे कि कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट हैं और आज पूरे दिन में कहाँ पे क्या हो सकता था। वेट करिए। सो गाइज, ये है अपना द Market Stocker 524 members हैं। इसमें पहले मैं दिखाना चाहूँगा हमारे कुछ मेंबर्स के स्क्रीनशॉट जिन्होंने पैसा बनाया है। प्रॉब्लम आ रही है आजकल कि लोग ज़्यादा पैसा नहीं बना पा रहे हैं क्योंकि उनको डर लग रहा है, और अगर आपको डर लगता रहेगा तो आपका पैसा बनने में मुश्किल होगी। ये बात आप ध्यान रखिए। यहाँ पर कुछ अपलोड नहीं हो रहे हैं, नेट तो कनेक्टेड है, लेकिन जो आपको दिख रहे हैं वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर बड़ी ट्रेड बनी थी, दो ट्रेड बनवाई थी मैंने ये इधर टेलीग्राम के ऊपर। जो एक था हमारा बैंक निफ्टी में मैंने बोला था 45,540 के नीचे अगर निकलता है then आप ले सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा कैंडल फॉर्म किया था, ऑलमोस्ट 50, 40, 45 पॉइंट्स यहाँ पर मिले थे। ये था हमारा बैंक निफ्टी में जो ट्रेड मैंने आप लोग को दिया था। बाकी कुछ और मेंबर्स के प्रॉफिट यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं। सो, ये तो आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। उसके अलावा एक और ट्रेड हमने दिया था निफ्टी में, जब हमारा एक बड़ा मूव आया था, ये आया था 19,750 से। और 750 मैंने कब बताया था आप लोगों को, मॉर्निंग टाइम में मैंने आपको ये रेंज बना के दी थी। मैंने बोला था कि ये जो ब्लू लाइन है इसके बाहर जब मार्केट निकलता है तभी आप ट्रेड लो, और उसके बाहर आप जब मार्केट निकला है तो अच्छा ट्रेड बनाया। अपने मेंबर्स को हमने जो ट्रेड दिया था वो दिया था 90,760 से। आप देख सकते हैं प्रूफ के तौर पे यहाँ पर पड़ा हुआ है, टाइमिंग भी है, तो आप जाके चेक कर लेना कि कब कौन सा ट्रेड हमने दिया था। तो अब ये तो बात हो गई कि आपको क्या मिल जाएगा, ट्रेड्स मिल जाएंगे, आपको चार्ट मिल जाएंगे, आपको पैटर्न मिल जाएंगे, आपको सब कुछ मैं बताऊंगा कि कब ट्रेड लेना है, कब नहीं लेना है, कब मार्केट को अवॉइड करना है। तो जल्दी से ज्वाइन करो because आपका ही उसमें फ़ायदा है, ठीक है। ये देख सकते हो मॉर्निंग में 9:15 से पहले हम कुछ लेवल्स देते हैं और ये लेवल्स पे भी काफ़ी बार ट्रेड बनता है। अब जल्दी से बात कर लेते हैं कि आ, कल मार्केट में क्या हो सकता है और आज पूरे मार्केट में कहाँ क्या दिक्कत आई।
तो भैया ये था हमारा आज का मार्केट। अगर आप देखोगे तो मॉर्निंग में हमारा मार्केट ने क्या किया, हमने कल की वीडियो में बात की थी कि 19,790 के ऊपर आप ट्रेड कर सकते हो, लेकिन वो भी एक रेंज थी जहाँ पर आपको बोला गया था कि इस रेंज में रह सकता है और उधर तक हम पहुँचे ही नहीं है कायदे से, ठीक है। हमने यहाँ पे रिजेक्शन लिया, जो आपका जो फर्स्ट कैंडल बनाना, देखो मार्केट ना जब भी इतना बड़ा कैंडल बनाए, हमेशा याद रखना कि आपका कुछ टाइम बहुत ज़्यादा हर्डल में जाने वाला है, दिक्कत में जाने वाला है, तो आप लोग को उस टाइम बच के ट्रेड करना है, अपना लॉसेज नहीं करने हैं। मार्केट यहाँ से अच्छा खासा नीचे से सपोर्ट ले रहा था, ऊपर से रेजिस्टेंस ले रहा था। पॉइंट कितने थे, ये था नाइन्टी थाउजेंड ए सेवन नाइन्टी और नीचे था सेवन सिक्सटी, यानी कि तीस पॉइंट में मार्केट घूमा, ठीक है। ये हमने बॉक्स बनाया। इसके बाद जब मार्केट 90,760 निकला तो अगर आप ईएमए पे जाएंगे एंड ईएमए पे 9 ईएमए डालेंगे तो आपको यहाँ समझ में आएगा कि प्रॉपर मार्केट नीचे की तरफ आ गया था। मैंने इसलिए अपने मेंबर्स को ट्रेड दी थी। यहाँ पर ये बहुत शानदार कैंडल बनी थी निगेटिव, इसके कैंडल के ऊपर मैंने बोला था कि आप जा सकते हो पुट में, वहाँ से एक अच्छा टारगेट आपको नॉन स्टॉप मिला। और ये टारगेट नॉन स्टॉप टारगेट कितना था वो मैं बता देता हूँ, तो आपको समझ में आएगा कि 19,760 से लेके नॉन स्टॉप टारगेट था ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 19,730, 30 पॉइंट का टारगेट। Then थोड़ा सा मार्केट पीछे गया, वापस से मार्केट ने आपको 25 पॉइंट और दे दिए, ठीक है, 20 पॉइंट और दे दिए। तो ये आज का हमारा परफेक्ट ट्रेड बना था। इसके अलावा बड़ा मूव आया नहीं, अगर आप नोटिस करेंगे तो कुछ खास बड़ा मूव नहीं आया। उसके बाद एक रिजेक्शन आया, लेकिन ये सारे रिजेक्शन अभी आपको देखने में अच्छे लग रहे हैं, लेकिन जब लाइव मार्केट चलता है ना तो दिक्कत आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डब्लू फॉर्मेशन नहीं क्रॉस किया। अगर आप सेकंड डब्लू फॉर्मेशन देखोगे तो ये देख सकते हो डब्लू फॉर्मेशन, लेकिन छोटा टारगेट मिला और वो भी रेंज में, तो यहाँ पर कोई ट्रेड ले ही नहीं सकता था। हमने यहाँ पर ट्रेड अपने मेंबर्स को बनवा के दिया, हमने यहाँ पर दो ट्रेड एक्चुअली बनते, लेकिन यहाँ पर हमारे मेंबर्स ने ज़्यादा पैसा बनाया ही नहीं। दूसरा 19,750 के ऊपर हमने ट्रेड बनवाया, जब ये कैंडल जो बना था, यहाँ ये कैंडल ने आराम से नीचे से रिजेक्शन लिया, 19,750 के ऊपर क्लोज किया और वहाँ से आपको ऑलमोस्ट 15 पॉइंट से ऊपर दिए, ठीक है, ये ट्रेड बना। उसके बाद जब मार्केट में ये जो लेवल था ना 19,000, पहले जो स्विंग के साथ नीचे आया, then green बना। मैंने यहाँ पर अपने मेंबर्स को बोला था कि ये ग्रीन के नीचे जो कैंडल क्लोज किया है, अगर हम इसके नीचे जाते हैं, मेरा टारगेट था ऑलमोस्ट 700 तक जाने का, लेकिन ये 700 तक ना जाके 712 तक गया, ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं दिया। तो ये एक दिक्कत की बात हो गई, आज टारगेट बड़े नहीं मिले, 10-15 पॉइंट ऐसे यहाँ पर यहाँ पर, बस एक ये बड़ा टारगेट मिला और ये 15 पॉइंट का टारगेट मिला। ज़्यादा आज मार्केट में कुछ करने को था नहीं, तो हमने ज़्यादा ट्रेड्स भी नहीं दिए, क्योंकि मुझे पता है अगर मैं ज़्यादा ट्रेड्स दूंगा लोग ज़्यादा ट्रेड लेंगे और स्टॉप लॉस हिट होंगे। आज थ्री पी एम की बात करें तो थ्री पी एम वाला हमारा ट्रेड नहीं चला, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हमने ट्रेड थ्री पी एम का प्लानिंग किया था 19,740 के ऊपर, लेकिन यहाँ से मार्केट ने रिजेक्शन ले लिया, यहाँ पर नाइन ई एम ए आ रहा था, उसी के साथ रिजेक्शन लेके वापस नीचे आ गया। एंड पुट के लिए हमने जो प्लानिंग की थी वो की थी नाइन्टी थाउजेंड सेवन ट्वेंटी के नीचे, बट सेवन ट्वेंटी के नीचे ये गया ही नहीं और इसने यहाँ पर टाइम वेस्ट कर दिया। अगर हम बात करें पिछले कितने दिनों से थ्री, थ्री पी एम का कॉल चल रहा था, तो आप देख सकते हो कि उससे पहले वाले दिन में बहुत ही शानदार थ्री पी एम पे कॉल मिला था। अगर यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर भी हमको थ्री पी एम पे बहुत ही शानदार कॉल मिला था। अगर और पीछे जाओगे तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा थ्री पी एम पे बहुत ही शानदार आपको पैसा बना था। तो एक आध दिन नहीं बनेगा, यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे रेंज में चला गया, यहाँ पर सिक्स सिक्सटी टू से ज़्यादा नहीं बीस पॉइंट दिया, लेकिन ऑलमोस्ट रेंज में चला गया। इसके बाद यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि थोड़ा सा दिया, ज़्यादा बड़ा नहीं दिया। तो कभी-कभी जाएगा, लेकिन जब भी देगा आपको दबा के पैसा देगा, तो आपको उस टाइम में होल्ड करना और अपने प्रॉफिट को बड़ा करना है। 10-12 पॉइंट का स्टॉप लॉस अगर आप मार्केट को नहीं देना चाहते हो तो सिंपल है भैया, ऑप्शन बाइंग आपके लिए नहीं बनाए। और अगर आप सिर्फ एक दो पॉइंट का यानी कि सौ दो सौ रुपये का लॉस लेते हो तो भी आपके लिए ऑप्शन बाइंग नहीं बनाए। क्यों? अगर आप सौ दो सौ रुपये के लॉस के ऊपर अपनी पोजीशन काटते हो ना, तो ये आपकी बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है। आपको लगता है कि आपने अपना लॉस बचा लिया, लेकिन जब वो रिवर्स करेगा ना, जब वो सही डायरेक्शन में चलेगा, तो फिर आप उसको रिग्रेट करोगे। जब वो तीस चालीस पॉइंट ऊपर चला जाएगा तब आप बोलोगे अरे यार मैं तो सौ रुपये के लॉस पे निकला हूँ, ये तो कितना अच्छा टारगेट देता अगर आप उसमें रुकते। तो यार सोच समझ के अपना स्टॉप लॉस लगाओ। कुछ भी स्टॉप लॉस लगाने की ज़रूरत नहीं है कि आप कुछ भी स्टॉप लॉस लगा रहे हो, लॉजिक के साथ स्टॉप लॉस लगते हैं। आंख बंद करके अगर आप स्टॉप लॉस लगाते हो तो ये आपकी बेवकूफ़ी है, ठीक है। और जो बिना स्टॉप लॉस के काम करते हैं वो भी बेवकूफ़ हैं, एज सिंपल एज that, ठीक है। क्योंकि स्टॉप लॉस तो ज़रूरी है मार्केट में, अदरवाइज आप पूरा पैसा अपना गंवा दोगे। अब बात करते हैं कल की, तो देखो मार्केट आज almost flat to negative close दिया है बीस रुपये के बीस पॉइंट के आसपास, बट काइंड ऑफ फ्लैट ही है। तो अब वापस से आपके लिए जो लेवल्स निकल के आते हैं वो सेम ही रहने वाले हैं, जो कि है हमारा 19,760 के ऊपर आपका टारगेट है ये 790, एंड अगर 790 के ऊपर सस्टेन कर जाता है देन आपका टारगेट है 820। सिंपल रखेंगे क्योंकि मार्केट बहुत कुछ दे नहीं रहा है, तो बाकी सब कुछ तो हम टेलीग्राम पर डिस्कस करेंगे ही करेंगे। डाउन साइड की बात करें तो अब जब तक मार्केट 19,700 के नीचे नहीं निकलता है तब तक आप पुट में नहीं जाएंगे। रही बात ये कि 700 से 760 क्या करें, इस रेंज में क्या करना है। देखिए अगर हम कहीं यहाँ खोलते हैं तो फिर आप पुट में ले सकते हो, अगर हम यहाँ से कहीं सपोर्ट लेते हैं तो फिर आप कॉल में जा सकते हो, ठीक है। यही आपके पास ऑप्शन है, बहुत कुछ हो नहीं सकता मार्केट में, इसलिए बहुत कुछ आपको बता नहीं रहा हूँ। बाकी मॉर्निंग में अगर कुछ चेंजेस आएंगे गैप अप गैप डाउन के बारे में तो मैं बताऊंगा, लेकिन ऑलमोस्ट यहाँ ऐसा लग रहा है कि छोटा मोटा गैप अप वापस से हो सकता है मार्केट में। अगर गैप डाउन होता है तो अगर हम 90,700 के आसपास खुलते हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि 90,700 निकल रहा है या नहीं निकल रहा। अगर 7,700 निकल जाएगा तो हम वापस से 670 660 आ जाएंगे। ये बात पे आप लोगों को ध्यान देना है। तो I hope आप लोग को वीडियो समझ में आ गया होगा। I hope आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होंगी मेरी, जो भी मैं बता के देता हूँ। अगेन आपको बताना चाहूँगा, बिरला सॉफ्ट आज एक परसेंट अप था हमारा, कैम्स हमारा आज अच्छा खासा अप था वन परसेंट के आसपास, लेकिन जो क्लोजिंग दिया वो पॉइंट सिक्सटी परसेंट दिया। रिलायंस हमारा अच्छा खासा नेगेटिव हुआ है, तो रिलायंस पे आप थोड़ी सी नज़र रखो कि रिलायंस कहाँ पे है, ठीक है, बाइंग लेवल्स पर आया है कि नहीं आया है।
तो यहाँ पे थोड़ा सा वीकली चार्ट लगा लेते हैं, तो नहीं, वही सेम ऊपर के लेवल से रिजेक्शन देखने को मिल रहा है प्रॉपर, बट बाइंग लेवल पे तो मैं इसको नहीं बोल सकता कि ये बाइंग लेवल पर चल रहा है। और अगर हम बात करें निफ्टी आईटी आज अच्छा 1.2% अप है, बाकी के निफ्टी के स्टॉक भी। एफ एल इंडिया देखो, मैंने आप लोगों को एफ एल इंडिया बोला था, देख सकते हो, ये देखो 900 से 1000 पे बताया था, बस सेकंड बाइंग बताई थी ऑलमोस्ट 1000 से एक सौ, हज़ार पच्चीस तक, ये 125 से घूम गया है, 100 रुपये ऊपर है, यानी कि 10% ऊपर जा चुका है। मौका इसने 1000 वालों को तो नहीं दिया, लेकिन किसी ने अगर कर लिया होगा बाइंग तो बहुत ही अच्छी बात है। सी डी एस एल अगेन आज 1.3% अप है, अच्छी बात है। इसमें हमने बहुत पहले बाइंग कराई हुई है आप लोग को और मैं भी इसमें होल्ड किए हुए हूँ। जुबिलेंट फूड आप देख सकते हो 490 पे चल रहा है, अच्छा खासा अप है, नाइस, जैसा हमने बताया था। दीपक नाइट्राइट 1.74% अप है, अच्छी बात है। उसके अलावा एच सी एल टेक 2% अप है। टेक स्टॉक आज अच्छा किए हैं, तो अगर आप लोगों ने टेक में बाई किया हुआ है तो अच्छी बात है। देखो इसमें भी अपने ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के साथ ही ये ऊपर जा रहा है, ऐसा कुछ नया नहीं है। अगर कुछ नया होगा तो मैं आप लोग को ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। बाकी तो भैया आप लोग को पता ही है, रिक्वेस्ट है यार, नया चैनल है, मेहनत कर रहा हूँ, आप लोग सपोर्ट नहीं दिखाते हो, वीडियो को लाइक करो ताकि जो अपना यूट्यूब का एल्गोरिदम है वो इसको थोड़ा फॉरवर्ड करे, लोगों को बताए कि हाँ भैया ऐसा कोई बंदा है जो वीडियो बना रहा है। बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब करो अगर नए हो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो अगर आप लोग भी दो ट्रेड्स चाहते हो। अच्छा दो ट्रेड की बात करूँ, आप एक बार जाके देख लेना, एक बैंक निफ्टी में दिया था, एक निफ्टी में दिया था, एंड कितना सक्सेसफुल, सक्सेसफुल है वो भी जाके देख लेना। एवरीडे मिलता है, एज सच आज कुछ नया नहीं है। कमेंट सेक्शन में अगर कुछ पूछना चाहते हो पूछो, मैं उसका आंसर आप लोग कर दूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ मॉर्निंग में प्री मार्केट वीडियो, देन उसके बाद टेलीग्राम के ऊपर।